हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का टॉपिक स्टडी में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हिंदी के ऑनलाइन प्रैक्टिस टेस्ट में हम देखेंगे हिंदी के 40 ऐसे प्रश्न जो कि आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, क्योंकि ये प्रश्न पहले कई बार पूछे जा चुके हैं। तो ये टेस्ट आपका UP POLICE और SSC GD के लिए दोनों के लिए ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो प्लीज़ टेस्ट को पूरा एंड तक लगाइएगा और 40 में से आप कितने सही कर पाते हैं वो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आप चाहते हैं लगातार इसी तरीके के टेस्ट का नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचता रहे तो नीचे रेड कलर के बटन को दबा करके बेल आइकन को जरूर ऑन कर लीजिएगा, आपके पास डेली नोटिफिकेशन पहुंच जाया करेगा। और इसी तरीके से मैंने जीके की सीरीज भी स्टार्ट की है और Reasoning और मैथ की भी। अगर आप सारी videos देखना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लीजिएगा, वहाँ पे playlist के link मैंने दे दिए हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करें और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दिया करें, अपने व्हाट्सएप ग्रुप, अपने फेसबुक ग्रुप में भी जरूर शेयर कर दिया करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हर एक क्वेश्चन के लिए आपको पाँच से छः सेकंड मिलेंगी, उसमें आप नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर बता सकते हैं। पहला क्वेश्चन है, सही वर्तनी वाला शब्द है, तो ए बी सी डी में से कौन सा है, नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो बिल्कुल सही, अगर आप यहाँ पे ऑप्शन बी लगा रहे हैं तो very good, right answer B हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू, सही शब्द छांटिए, तो इसमें बिल्कुल सही है, अगर आप ऑप्शन डी लगा रहे हैं क्वेश्चन नंबर टू का तो राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री, थ्री का में भी बताइए सही शब्द है कौन सा इनमें से, तो तीसरे में राइट आंसर जो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर, हिंदी भाषा में सत और व्यापक मूल्यांकन करते समय आप किस बात पर विशेष ध्यान देंगे? तो क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर जो रहेगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव में भी आप बताइए सही वर्तनी है, तो फाइव में राइट आंसर जो रहेगा आपका ऑप्शन डी रहेगा। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सिक्स, तैरने की इच्छा रखने वाले, वाले के लिए एक शब्द क्या होगा? तो छठे का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, बिल्कुल सही है। देखिए आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताते रहिए जो भी आपका आता है, ठीक है, चाहे गलत हो चाहे सही हो। क्वेश्चन नंबर सेवन, जिसकी इच्छा पूर्ण हो गई हो के लिए एक शब्द क्या होगा? Question number seven right answer क्या रहेगा? तो सातवें का राइट आंसर आपका ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट, जिसने शपथ पूर्वक प्रतिज्ञा की हो के लिए एक शब्द होगा।
तो आठवें का राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है भाई। क्वेश्चन नंबर नाइन, जिसका साधन सहजता से हो सके के लिए एक शब्द है। इस टाइप के बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो नाइन का राइट आंसर बिल्कुल सही अगर आप यहाँ पे ऑप्शन ए लगा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, जिसके पास कुछ भी न हो के लिए एक शब्द है। तो जिसके पास कुछ भी ना हो के लिए क्या है एक शब्द? बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन, मन प्लस बल की सही संधि है। तो यहाँ पे देखिए बिल्कुल सही, अगर ग्यारहवें का राइट आंसर आप ऑप्शन सी लगा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, हसाना क्रिया क्या है? तो बारहवें का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, अगर आप ऑप्शन सी लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, प्रेम सागर किस प्रकार के समास का उदाहरण है? तो थर्टीन का राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगर आपको ये टेस्ट पसंद आ रहा है तो लाइक का बटन जरूर दबा दीजिएगा भाई। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे आ जाते हैं। तो फोर्टीन है आपका, यथाशक्ति में कौन सा समास है? तो फोर्टीन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, अवरोध शब्द का विपरीत विपरीतार्थक शब्द क्या है? तो फिफ्टीन का राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, जो आकाश में विचरण करता हो के लिए एक शब्द क्या है? तो सिक्सटीन का राइट आंसर बिल्कुल सही अगर आप यहाँ पे ऑप्शन डी लगा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, परि प्लस छेद किस संधि से निर्मित शब्द होगा?
तो सेवनटीन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन, निम्न में से किस शब्द में अयादि संधि है? तो एटीन का राइट आंसर बिल्कुल सही अगर आप ऑप्शन सी लगा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, नीता कपड़े धोती है वाक्य में क्रिया है। तो नाइनटीन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, दूध वाला रचना की दृष्टि से है। तो ट्वेंटी का राइट आंसर यहाँ पे देखिए ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, बहुत दिनों तक जीने वाला के लिए एक शब्द होगा। तो यहाँ पे ट्वेंटी वन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ठीक है भाई, ट्वेंटी वन का ए हो जाएगा। ट्वेंटी टू, वह नायक जो आत्म अभिमान नहीं देखता के लिए एक शब्द क्या होगा? तो ट्वेंटी टू का राइट आंसर जो रहेगा आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, ट्वेंटी थ्री, संकलन किया हुआ के लिए एक शब्द है। तो ट्वेंटी थ्री का राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा। ट्वेंटी फोर, सुख तथा दुख में समान रखने वाले के लिए एक शब्द क्या होता है? तो ट्वेंटी फोर का जो राइट आंसर रहेगा यहाँ पे वो ऑप्शन बी हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव, जिसका संकल्प या निश्चय किया गया हो के लिए एक शब्द है। तो ट्वेंटी फाइव का जो राइट आंसर रहेगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है भाई। ट्वेंटी सिक्स, आग का तत्सम शब्द है।
तो ट्वेंटी सिक्स का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ट्वेंटी सेवन है आपका गौरव का तत्सम शब्द है। तो ट्वेंटी सेवन का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। ट्वेंटी एट नींबू का तत्सम शब्द है। तो बिल्कुल सही है, ट्वेंटी एट का राइट आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन ओड का तत्सम शब्द है। तो यहाँ पे ट्वेंटी नाइन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी गधा का तत्सम शब्द है। तो यहाँ पे थर्टी का राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है भाई, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, थर्टी का ठीक है, बी हो जाएगा आपका। निम्न में से किस शब्द का बहुवचन या प्रत्यय के प्रयोग से नहीं बनाया जा सकता है? तो थर्टी वन का राइट आंसर बिल्कुल सही है आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है भाई, चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पे आ जाते हैं। निम्नलिखित में से किस शब्द में दीर्घ संधि नहीं है? तो यहाँ पे देखिए आपका जो थर्टी टू का राइट आंसर है वो आपका डी हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, संज्ञा अथवा विशेषण से बने बनने वाली क्रिया कहलाती है। संज्ञा अथवा विशेषण से बनने वाली क्रिया क्या कहलाती है? तो क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का राइट आंसर आपका हो जाएगा बी राइट आंसर रहेगा। और हाँ थर्टी टू का देखिए अगर आपको नहीं पता तो ये हो जाएगा आपका। थर्टी फोर, यह आम मीठा है, इस वाक्य में मीठा कौन सा विशेषण है?
तो थर्टी फोर का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। थर्टी फाइव, वह अंगूर खा रहा है, इस वाक्य में अंगूर है। तो थर्टी फाइव का राइट आंसर आपका ऑप्शन थर्टी फाइव का राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। थर्टी सिक्स, पुष्प तत्सम शब्द के लिए हिंदी में तद्भव शब्द क्या है? तो थर्टी सिक्स का राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई? ए राइट आंसर हो जाएगा। थर्टी सेवन, कबूतर किस भाषा का मूल शब्द है? तो थर्टी सेवन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, फ का उच्चारण स्थान क्या है? तो थर्टी एट का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है भाई। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, भाषा का वह रूप जिसका प्रयोग सामान्य जनता अपने समूह या घरों में करती है उसे कहते हैं। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कई बार आ चुका है पहले भी। तो थर्टी नाइन का राइट आंसर बिल्कुल सही अगर आप ऑप्शन बी लगा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, निम्नलिखित शब्दों में कौन सा अशुद्ध शब्द है? और इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन।